दोस्तों, क्या सच में हमें हमारी दुनिया को बचाने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक महीना है? इसका मुख्य कारण है asteroid यानी कि ulkapind, जो तेज गति से धरती की ओर बढ़ रहा है। जिस तरह से कोरोना वायरस से चीन की आबादी कम हो चुकी है, वैसे ही लगभग कई देशों में कोरोना वायरस से लोग पीड़ित हैं। ठीक उसी तरह आ रहा है धरती के बिल्कुल करीब से गुजरने वाला यह ulkapind. आइए जानते हैं। हमेशा से ही हमारे अर्थ यानी कि धरती खत्म हो जाने की बात कही जाती है। हम पर हमेशा विलुप्त हो जाने का खतरा मंडराता रहता है। नासा ने जिस तरह की हमें चेतावनी दी है, जो कि हमारी धरती के तरफ एटम बम की तरह भयंकर गति से चला आ रहा है। नासा के वैज्ञानिकों के अनुसार एक विशाल asteroid धरती के बेहद करीब से गुजरेगा। वैज्ञानिकों को आशंका है कि यह किसी कारणवश यह asteroid धरती से टकराता है तो एक बहुत ही बड़ी तबाही का सामना करना होगा। asteroid होता क्या है? asteroid असल में सोलर सिस्टम के बाकी प्लैनेट्स की तरह कठोर पत्थर का बना ऑब्जेक्ट होता है, जो सूरज को वैक्यूम करते घूमता रहता है। लेकिन asteroid का कोई फिक्स रेगुलर शेप नहीं होता और यही asteroid मार्स और जुपिटर के बीच में पाए जाते हैं। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि 29 अप्रैल 2020 को एक हिमालय जितना बड़ा asteroid धरती पर तबाही मचा सकता है। हालांकि वैज्ञानिकों का कहना है कि घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। यह asteroid धरती के पास से गुजरेगा, लेकिन इसका धरती से टकराने की संभावना न के बराबर है। पूरी दुनिया में कई ऐसे वैज्ञानिक हैं जो विपरीत राय रखते हैं, जो कि माउंट एवरेस्ट जितना बड़ा हो सकता है बताया गया है। इस asteroid में इसकी स्पीड में थोड़ा सा भी अंतर होता है तो धरती पर एक बड़ी तबाही मच सकती है। करोड़ों अरबों साल पहले इसी तरह का asteroid गिरने पर से डायनासोर का अंत हुआ था और अचानक से डायनासोर धरती से गायब हो गए। अगर इसी प्रकार का घटना धरती पर दोबारा हो तो अप्रैल 2020 का महीना मनुष्य जीवन का आखिरी दिन साबित होगा। इसी खबर को लेकर अमेरिका समेत पूरी दुनिया में लोग काफ़ी चिंतित हैं। दोस्तों, इस asteroid का नाम फैक्ट 2768 1998-2 है। इसकी स्पीड तकरीबन 31,000 किलोमीटर प्रति घंटा है। ये धरती से करीब 63 लाख किलोमीटर की दूरी से गुजरेगा। 1998 में पता लगाया गया था। इस asteroid को धरती पर से टकराने से जो तबाही मचेगी, इसका अंदाजा आप नहीं लगा सकते। करीब 6.6 करोड़ साल पहले धरती से टकराया था, जो इस asteroid से करीब 2 गुना था। दोस्तों, ये उस समय की बातें हैं जब डायनासोर हुआ करते थे।
आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अमेरिका स्पेस एजेंसी नासा ने यह कंफर्म किया है कि यह ulkapind पृथ्वी के पास से होकर से गुजरेगा और पृथ्वी को कोई नुकसान नहीं हो पाएगा। दोस्तों, आप भी दुआ करें कि ऐसा ना हो। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही और भी अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल rahashy tube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे नए आने वाले वीडियोस को आसानी से देख सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।